वेल्कम टू द्वनिस कीचन आज मैं एक गुजराती स्नेक्स रेसिपी शेयर करूंगी हांडवो हांडवो बनाने के लिए मैंने तीन कप राइस लिये हैं हाफ कप चना दाल हाफ कप तूर दाल इन सबको हम मिक्स कलेंगे इसको हम 5-6 गंटे के लिए पानी में भीगो देंगे 5-6 गंटे भीगोने के बाद अब हम इसको क्रश कलेंगे मैंने एक कप दही लिया है कर्ड हम दही डालके ही उसको क्रश कलेंगे तो अब ये मिक्स्चर क्रश हो गया है अब हम इस बैटर को 6-7 गंटे फर्मेंटेशन के लिए साइड में रख देंगे 6-7 गंटे फर्मेंटेशन होने के बाद अब ये बैटर तैयार है अब हम इसमें ये सारे मसाले डाल देंगे ओल 1 तीश्पून अधरक, हरी मिर्च और लहसुन की पेस्ट नमक 1 तेबल स्पून अचार मसाला 4 तेबल स्पून तील 1 तीश्पून अजवाइन 2 तीश्पून राई 1 तीश्पून लाल मिर्च 1 तीश्पून हींग 1 तीश्पून हल्दी पाउडर 1 तीश्पून कुकिंग सोडा मैंने लौकी को घीस लिया है मैंने अराउंड 2 कप घीसी हुई लौकी ली है अब हम इस बैटर में सारे मसाले डाल देंगे सबसे पहले हम सॉल्ट डाल देंगे अधरक हरी मिर्च और लौसून की पेस्ट अचार मसाला गूड लाल मिर्च हींग 1 फोट टीश्पून अजवाइन 1 टीश्पून ओइल 2 टेबल स्पून डाल देंगे वन टेबल स्पून तील डाल देंगे अब हम इन सब को मिक्स कर लेंगे हाफ टीश्पून हर्दी पाउडर डाल देंगे इसको मिक्स कर लेंगे अब उसमें गिसी हुई लौकी डाल देंगे फिर से उसको मिक्स कर लेंगे हमें इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है गिसी हुई लौकी में से थोड़ा पानी वैसे भी रिलीज होगा तो उससे बैटर थोड़ा पतला हो जाएगा अब इस बैटर को आधे गंटे के लिए ऐसे ही रख देंगे तो इसमें सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे आधे गंटे के बाद हम इसमें वन टी स्पून कुकिंग सोडा डाल देंगे इसको हम दो तिन मिनिट तक एक ही डारेक्शन में मिक्स कर लेंगे तो इस बैटर का फ्लफी टेक्स्टर आ जाएगा अब हम इसमें तड़का लगाएंगे अब एक नॉन्स्टिक पैन में तीन से चार टेबल स्पून ओईल डाल देंगे हमें नॉन्स्टिक पैन ही लेना है ओईल घरम होने के बाद वन टी स्पून राई डाल देंगे राई घरम हो जाने के बाद हम इसमें दो टेबल स्पून तील डाल देंगे और तुरंथ ही उसमें हानवा का जो बैटर है वो भी डाल देंगे गैस की फ्लेम लो रखनी है हमें थोड़ा बैटर ही उसमें डालना है गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है और इसको हमें 6-7 मिनिट तक ऐसे ही कुख करना है 6-7 मिनिट के बाद अब आप देख सकते हैं ये हानवा उपर से थोड़ा कुख हो गया है अब हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे हम इसको ऐसे पलट लेंगे और फिर इसको हम वापस नॉन स्टिक पैंड में रख देंगे फिर से इसको 6-7 मिनिट तक ऐसे ही कुख कर लेंगे इसको पलटते वक्त थोड़ा ध्यान रखे 6-7 मिनिट के बाद एक नाइफ लेके ऐसे इसको चेक कर लें तो अब ये हांडवा तयार है हांडवा को आप हांडवा कुकर में भी बना सकते है तो अब ये हांडवा तयार है इसको हम कट कर लेंगे इसको हम टॉमेटो केचप और मुंख फली का जो तेल होता है सिंग तेल उसके साथ सव कर सकते हैं इसको हम घर्मा घर्म ही सव करेंगे अगर ये ठंडा हो जाता है तो चाई के साथ ये बहुत अच्छा लगता है कर दो चाई बहुत अच्छा लगता है